नमस्कार, आज एक मार्च की तारीख और दिन बुधवार है। ये बीबीसी हिंदी का पॉडकास्ट दिन भर पूरा दिन पूरी खबर है। मैं हूँ मोहम्मद शाहिद।
और मैं हूँ मोहनलाल शर्मा।
आज के पॉडकास्ट में बात भारत में जी ट्वेंटी देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक, उमेश पाल हत्याकांड और खेल की दुनिया की।
I hope that, uh, I'm sure that the India diplomatic capacity will be used in order to make Russia understand that this war has to finish.
दिल्ली में जी ट्वेंटी देशों के विदेश मंत्रियों का जमावड़ा, भारत से रूस यूक्रेन युद्ध पर कड़ा जवाब देने की मांग।
विदेश मंत्रियों की बैठक में रूस यूक्रेन युद्ध के मुद्दे से कैसे निपटेगा भारत, इस पर भी करेंगे चर्चा।
ऐसा करना कि हिंदुस्तान पूरी तरह से यूक्रेन के मुद्दे को पे बात ही ना करे, ये मुश्किल ज़रूर है, पर हाँ, ये हमारे लिए कहीं ना कहीं एक तरह का बेस्ट पॉसिबल आउटकम होगा, क्योंकि हमारे सामने चैलेंज है इक्वल क्रेडिबिलिटी बनाने का।
कर्नाटक में इस साल होने वाले विधानसभा चुनावों से पहले क्या सोचता है वहाँ का मुस्लिम समुदाय, ये भी जानेंगे।
हिजाब का शुरू ख़त्म होते ही हलाल कट शुरू हो गया। मुस्लिम के दुकानों से गोश्त वगैरह कुछ नहीं खरीदना। फिर अज़ान का मसला शुरू हुआ, क्योंकि हर दिन हमें क्या आएगा तो एक न तो एक डर में रहना ज़रूरी है।
लेकिन इन सबसे पहले जानते हैं मोहनलाल शर्मा से पूरे दिन की कुछ खास खबरें।
दिल्ली में जी बीस देशों के विदेश मंत्रियों का जमावड़ा, भारत से रूस-यूक्रेन युद्ध पर कड़ा जवाब देने की मांग। विदेश मंत्रियों की बैठक में रूस-यूक्रेन युद्ध के मुद्दे से कैसे निपटेगा भारत, इस पर भी करेंगे चर्चा। उमेश पाल हत्याकांड से यूपी की राजनीति गरमाई, चला बुलडोजर, जानेंगे क्या है पूरा मामला।
अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने कहा है कि नई दिल्ली में जी ट्वेंटी के विदेश मंत्रियों की बैठक के दौरान उनकी रूस या चीन के विदेश मंत्रियों से मुलाकात की कोई योजना नहीं है। ब्लिंकन बुधवार को थोड़े समय के लिए कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के दौरे पर थे, जहाँ से उन्हें जी ट्वेंटी की बैठक के लिए नई दिल्ली रवाना हो रहा है। माना जा रहा है कि नई दिल्ली की बैठक में यूक्रेन पर रूस के हमले को लेकर महत्वपूर्ण चर्चाएँ हो सकती हैं। रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव और चीन के विदेश मंत्री इस बैठक में शामिल हो रहे हैं। ब्लिंकन ने उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में कहा, जी ट्वेंटी में किसी देश यानी कि चीन या रूस के विदेश मंत्री से मिलने की उनकी कोई योजना नहीं है। हालाँकि किसी सामूहिक चर्चा में निश्चित रूप से वो शामिल होंगे। जी ट्वेंटी के विदेश मंत्रियों की बैठक में हिस्सा लेने के लिए भारत आए ब्रिटेन के विदेश मंत्री ने पिछले महीने बीबीसी के भारतीय दफ्तरों पर आयकर विभाग के सर्वे का मुद्दा उठाया है। ब्रिटेन के विदेश मंत्री ने भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर के साथ मुलाकात की। राइटर्स के मुताबिक जेम्स क्लेवरली ने एक इंटरव्यू के दौरान ये जानकारी दी। पिछले महीने बीबीसी के दिल्ली और मुंबई दफ्तरों पर आयकर विभाग ने करीब तीन दिनों तक सर्वे किया था। समाचार एजेंसी एएनआई ने सूत्रों के हवाले से कहा कि जयशंकर ने ब्रिटेन के विदेश मंत्री से कहा कि जो भी कंपनियाँ भारत में काम कर रही हैं, उन्हें भारत के कायदे कानून का पालन करना होगा। उधर ब्रिटेन के विदेश मंत्री जेम्स क्लेवरली ने कहा,
Well, I haven't, I didn't see the documentary, but of course I have, uh, I have seen the reaction uh, both amongst the Indian uh, diaspora community in the UK and here uh, in India.
मैंने डॉक्यूमेंट्री नहीं देखी है, लेकिन निश्चित रूप से ये मैंने देखा कि ब्रिटेन में भारतीय प्रवासी समुदाय और यहाँ भारत में एक प्रतिक्रिया है।
Of course, the BBC is an independent organisation, separate from uh, government.
बीबीसी एक स्वतंत्र संगठन है जो कि सरकार से अलग है।
And uh, I have found that I enjoy a very, very relationship with Dr.
मेरे डॉक्टर जयशंकर के साथ बहुत ही मजबूत निजी संबंध है और मुझे लगता है कि यूके और भारत के बीच संबंध दिन ब दिन मजबूत होते जा रहे हैं।
Jaishankar. Uh, I'm enjoying a fantastic hospitality here in Delhi.
हमारे संबंध पहले से ही अच्छे द्विपक्षीय हैं।
So I think the relationship
ग्रीस में हुए ट्रेन हादसे में मरने वालों की तादाद बढ़कर 36 हो गई है। उत्तरी ग्रीस में मंगलवार शाम को यह हादसा हुआ जब दो ट्रेनें आपस में टकरा गईं। दुर्घटना पैसेंजर ट्रेन और मालगाड़ी के टकराने से हुई। ग्रीस के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ने कहा कि हताहतों की संख्या के बारे में अभी तक सटीक जानकारी नहीं है। इस भीषण हादसे में राहत और बचाव कार्य करना बहुत मुश्किल हो रहा है। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और खैबर पख्तून में 90 दिनों के भीतर चुनाव कराने के लिए चुनाव आयोग को आदेश जारी किया है। पाकिस्तान में समय से पहले आम चुनाव कराए जाने की मांग को लेकर पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंजाब में 14 जनवरी को और खैबर पख्तून में 18 जनवरी को विधानसभा भंग कर दिया था। देश की सर्वोच्च अदालत ने पिछले हफ्ते इन दोनों प्रांतों में चुनाव में हो रही देरी का स्वतः संज्ञान लिया था। इसराइल में दक्षिणपंथी सरकार की न्यायपालिका में बड़े बदलाव की योजना के खिलाफ तेल अवीव में हुए उग्र प्रदर्शन में पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर ग्रेनेड दागे हैं। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि इन बदलावों से न्यायिक स्वतंत्रता से समझौता होगा और ये लोकतंत्र के लिए खतरा है। रूस के मास्को क्षेत्र में एक ड्रोन कैश हो गया है, क्रैश हो गया है। इस बारे में वहां के गवर्नर ने कहा कि संभव है ये ड्रोन रिहायशी इलाकों पर हमला करने की कोशिशों के तहत भेजा गया हो। गवर्नर आंद्रे बारावोव का ये बयान तब आया जब रक्षा मंत्रालय ने दो यूक्रेनी ड्रोन्स को मार गिराने की जानकारी दी। एफबीआई डायरेक्टर क्रिस्टोफर रे ने कहा है कि एफबीआई मानता है कि चीन की सरकारी लैब में कोविड 19 के पैदा होने की सबसे प्रबल संभावना है। क्रिस्टोफर रे ने फॉक्स न्यूज से कहा कि पिछले कुछ वक्त से एफबीआई ने यह पाया कि चीन की सरकारी लैब में किसी घटना के बाद महामारी की शुरुआत हुई है। और मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन के इस्तीफे के बाद खाली हुए मंत्रालयों की जिम्मेदारी के लिए दिल्ली सरकार ने कैलाश गहलोत और राजकुमार आनंद को चुना है। पोर्टफोलियो के बारे में दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल के प्रस्ताव को लेफ्टिनेंट गवर्नर वी के सक्सेना ने मंजूरी दे दी है।
बीबीसी हिंदी का ये न्यूज़ पॉडकास्ट दिन भर पूरा दिन पूरी खबर है। ये पॉडकास्ट सोमवार से शुक्रवार भारतीय समय अनुसार रोजाना शाम साढ़े सात बजे लाइव होता है। इसे बीबीसी हिंदी डॉट कॉम के लाइव पेज और पॉडकास्ट सेक्शन के साथ साथ बीबीसी हिंदी के फेसबुक और यूट्यूब चैनल पर भी सुना जा सकता है। इसके अलावा ये पॉडकास्ट गाना, जियो सावन और स्पॉटिफाई जैसे मोबाइल ऐप्स पर भी मौजूद है। और पॉडकास्ट में मोहन अब बात दुनिया की सबसे शक्तिशाली अर्थव्यवस्थाओं के समूह यानी जी ट्वेंटी की।
हम्म जी ट्वेंटी की।
9 से 10 सितंबर को देश की राजधानी दिल्ली में सम्मेलन आयोजित होगा और हम जैसे कि जानते हैं पिछले साल इंडोनेशिया में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इसकी अध्यक्षता सौंपी गई थी, लेकिन उस सम्मेलन से पहले जो सितंबर में होने वाला है उससे पहले जी-20 की कई अहम बैठकें और कार्यक्रम पूरे देश भर में चल रहे हैं। मोहन,
शायद अगर कार्यक्रमों की बात करें तो हरियाणा के गुरुग्राम में आज से लेकर तीन मार्च तक एंटी करप्शन वर्किंग ग्रुप की बैठक हो रही है। इसके अलावा इसी महीने एजुकेशन वर्किंग ग्रुप की बैठक, joint finance health task force के साथ साथ और भी बहुत सी बैठकें होनी है।
हम्म
लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण है, जिस पर हमारी नज़र है, वो है जी ट्वेंटी समूह के विदेश मंत्रियों की बैठक। और शायद बीते हफ्ते बेंगलुरु में जी ट्वेंटी समूह के वित्त मंत्रियों की भी बैठक हुई थी, लेकिन अब जो निगाह है वो जी ट्वेंटी के विदेश मंत्रियों की बैठक पर है।
जी बिल्कुल, विदेश मंत्रियों की बैठक पर है, लेकिन थोड़ा पीछे जाते हैं मोहन, जो वित्त मंत्री की बैठकों की अभी आपने बात की वो बहुत चर्चा में रही थी और उसकी चर्चा की वजह जो थी वो आज भी बनी हुई है और वो हर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में बनी रहती है और वो है रूस-यूक्रेन युद्ध।
हम्म।
क्योंकि हम जानते हैं कि रूस-यूक्रेन युद्ध की वजह से कितना, कितने बड़े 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 पैमाने पर असर पड़ा है दुनिया जहां में, और ये जंग का मसला है और विदेश मंत्रियों की बैठक जो अब होने वाली है, माना जा रहा है कि उसमें भी ये मसला गर्मा सकता है।
आज से जी ट्वेंटी देशों के विदेश मंत्री भारत आना शुरू हो चुके हैं।
जी जी
कुछ कल आ चुके हैं, कुछ आज आ जाएंगे। और जैसा कि हम जानते हैं कि चीन के जो विदेश मंत्री हैं वो कल भारत आएंगे।
हम्म
लेकिन आज जो है बहुत सारी द्विपक्षीय बैठकें भी हुई हैं, कल सभी विदेश मंत्रियों की बैठक होनी है।
जी
लेकिन जैसा कि आपने कहा, शायद रूस यूक्रेन का मुद्दा गर्मा गया है और जी ट्वेंटी में उन्नीस देशों के अलावा यूरोपीय संघ भी शामिल है। और यूरोपीय संघ के विदेश नीति के जो प्रमुख हैं जोसेफ बोरेल, उन्होंने कहा है कि भारत जी ट्वेंटी की बैठक का इस्तेमाल रूस के खिलाफ एक कड़े संदेश के तौर पर, मौके के तौर पर कर सकता है।
हम्म बिल्कुल हम्म हम्म हम्म
I hope that, uh, I'm sure that the, the India diplomatic capacity will be used in order to make Russia understand that this war has to finish.
Joseph Borrell कह रहे थे कि मुझे आशा और भरोसा है कि भारत की कूटनीतिक क्षमता का इस्तेमाल रूस को ये समझाने में किया जाएगा कि ये युद्ध खत्म हो।
And because uh, President Modi said this is not the time for war, are still very good and this is not time to continue this.
और मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी के शब्द कि ये युद्ध का दौर नहीं है, जो कि अभी भी अच्छे हैं और इन्हें दोहराया जाएगा, ये युद्ध जारी रखने का वक्त कतई नहीं है।
बिल्कुल, ये जो शब्द हैं, जो बॉर जोसेफ बोरेल के जो शब्द हैं, जो इन्होंने कहे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐसा कहा था, तो मोहन अगर मैं पीछे जाऊं तो शंघाई सहयोग जो संगठन है उसके सम्मेलन में जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के सामने यही बात कही थी, जिसको जो बहुत चर्चा में आई थी, पूरी दुनिया में दोहराया गया था।
और बड़ी चर्चा में आई थी ये बात।
अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने भी ये बात दोहराई थी। और अब अगर हम आएँ इस बैठक पर आएँ तो ये इसलिए भी अहम है क्योंकि इसमें अमेरिका, रूस और चीन के विदेश मंत्री भी भाग ले रहे हैं। और हम सब जानते हैं कि आजकल अमेरिका की इन दोनों देशों से तनातनी है, क्योंकि रूस की वजह से, रूस से तनातनी इसलिए है क्योंकि जंग चल रही है और चीन से तनातनी इसलिए क्योंकि अभी बैलून विवाद सामने आया था। अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने साफ कर दिया है कि वो इस सम्मेलन के दौरान किसी से भी नहीं मिलने जा रहे हैं।
No plans uh, to see uh, either at the at the G20, um, although I suspect that we'll Certainly be in, in group sessions of one kind or another together.
तो ये कह दिया एंटनी ब्लिंकन ने कि अभी साफ नहीं है और माना जा रहा है कि नहीं होगी। अगर मैं बात करूं जो बीते सप्ताह वित्त मंत्रियों की बैठक हुई थी तो उस दौरान भी रूस यूक्रेन का मुद्दा मुद्दा छाया हुआ था, जैसा हमने भी चर्चा की। लेकिन मोहन, उस वक्त जो है ना वो क्लोजिंग जी क्लोजिंग स्टेटमेंट जो कहते हैं, जब कार्यक्रम खत्म होता है जिसपे सब एक सहमति बनती है कि हम ये मानते हैं, उस पर कोई एक राय नहीं हो पाई थी और उसमें जो वॉर शब्द का इस्तेमाल था उसकी निंदा की गई थी।
क्लोजिंग स्टेटमेंट जिसको हम
जो रूस है, चीन है, उन दोनों ने इसको नकार दिया था। लेकिन इसमें बड़ी भूमिका हो जाती है भारत की, क्योंकि वो अध्यक्षता कर रहा है मोहन, और अध्यक्षता करने के नाते उसको अपना सारांश भी पेश करना होता है। और हम देखते आए हैं अब तक कि भारत किस तरीके से यूक्रेन रूस के मामले में बहुत कदम फूंक फूंक के रख रहा है और साफ कभी नहीं बोलता है। एक डिप्लोमेटिक जिसे डिप्लोमेसी जिसे कहते हैं, कूटनीति जिसे कहते हैं, वो मान के चलता है।
हम्म। हम्म।
तो भारत ने उस सारांश में कहा था कि सबके अलग अलग मत हैं, लेकिन भारत ने कुछ नहीं कहा था।
लेकिन शायद भारत का मानना है कि विदेश मंत्रियों की बैठक में यूक्रेन युद्ध बातचीत का मुद्दा हो सकता है। विदेश सचिव विनय क्वात्रा ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये जानकारी दी।
Russia-Ukraine issue. I think, yes, given the, the nature and the developing situation in the Russia-Ukraine conflict, naturally that would be an important uh, point of discussion during the G20 Foreign Ministers meeting.
ये जो विनय क्वात्रा हैं, ये कह रहे थे कि विदेश मंत्रियों की बैठक में रूस यूक्रेन का जो मुद्दा है वो भी बातचीत का मुद्दा होगा। कई अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे होंगे, लेकिन इस बातचीत के बाद क्या निकलकर सामने आएगा वो देखने वाली बात होगी।
I have listed out for you four major elements of.
बिल्कुल, अगर हमने अभी बात की कि रूस, चीन, अमेरिका के विदेश मंत्री आ रहे हैं, जापान और दक्षिण कोरिया के विदेश मंत्री इस बैठक में नहीं आ रहे हैं मोहन, उनकी जगह जूनियर मंत्री इस बैठक में आ रहे हैं। उन्होंने अपने कुछ देश के जो है घरेलू वजहों से वो नहीं आ पा रहे हैं। अगर भारत की बात करें तो जी ट्वेंटी की जब से घोषणा हुई है तो भारत साफ कहता रहा है कि उसकी प्राथमिकता जो है वो जी ट्वेंटी में उन मुद्दों पर है जो विकासशील देशों के लिए ज़रूरी हैं, जिनमें जलवायु परिवर्तन, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, बढ़ती महंगाई, खाद्य और ऊर्जा सुरक्षा और विकासशील विकासशील जो देश हैं उन पर एक जो बढ़ते कर्ज हैं, वो सब मुद्दे में रहेंगे जी ट्वेंटी के लिए।
हम्म। लेकिन शायद इन सब के बावजूद भारत को मिलेगा क्या, हासिल क्या होगा, ये एक बड़ा सवाल है।
हम्म, बिल्कुल।
इसके अलावा रूस यूक्रेन युद्ध की छाया कितनी हावी होगी, भारत के आगे क्या चुनौतियां हैं, इन्हीं सारे सवालों को समेटा है बीबीसी संवाददाता गुरप्रीत सैनी ने और ये सारे सवाल रखे हैं M P I D S A में यूरोपीय और यूरेशिया सेंटर में associate fellow doctor Swasti Rao से।
जाहिर है कि Foreign Ministers की मीटिंग में अब जब जिसमें लावरोव खुद शामिल होंगे तो फिर ये मुद्दा आएगा ही। हिंदुस्तान के सामने जो धर्म संकट है वो ये कि हिंदुस्तान अपनी जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी को एक तरीके के ब्रिज के तरीके से प्रस्तुत करता है, कि एक कंसेंसस बिल्डर के तरह से प्रस्तुत करता है, ऐसे मीडिएटर की भूमिका को प्रस्तुत करता है जिसकी इक्वल क्रेडिबिलिटी है। तो इक्वल क्रेडिबिलिटी पे मैंने जोर दिया, इक्वल क्रेडिबिलिटी है दोनों ही पक्षों के साथ। ऐसे में एक ऐसे आउटकम के साथ आना जिसमें कि सारे देश, और आपको पता है कि किस तरह की फॉल्ट लाइन है वेस्ट के और इस वक्त रशिया के अगेंस्ट और चाइना के अगेंस्ट, तो इस फॉल्ट लाइन के बावजूद कैसे कंसेंसस बनाए जिसमें यूक्रेन के मुद्दे पर कोई आउटकम स्टेटमेंट आ सके, ये हिंदुस्तान के सामने चैलेंज डेफिनेटली रहेगा।
इक्वल क्रेडिबिलिटी है।
क्या भारत के लिए ये सुविधाजनक होगा कि यूक्रेन के मुद्दे पर चर्चा हो या भारत किसी अन्य मुद्दे पर चर्चा को तवज्जो देना चाहेगा?
ये समझना भी कहीं ना कहीं ज़रूरी है कि हालाँकि जी ट्वेंटी अपने आप में एक इकोनॉमिक फोरम है, ये दुनिया के इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए बनाया गया है, लेकिन at the same time political agenda इसको ड्राइव करते हैं, पॉलिटिकल एजेंडा इसको हाईजैक करते हैं। और ऐसा कोई पहली बार नहीं हो रहा है, इसके पहले की भी तमाम जी ट्वेंटी समिट्स में और मीटिंग्स में इस तरह के जो वक्त के जो मौजूदा डिफिकल्ट पॉलिटिकल मसले हैं वो उस पर रिफ्लेक्ट करते रहे हैं। तो ऐसा करना कि हिंदुस्तान पूरी तरह से यूक्रेन के मुद्दे को पे बात ही ना करे, ये मुश्किल जरूर है, पर हाँ, ये हमारे लिए कहीं ना कहीं एक तरह का बेस्ट पॉसिबल आउटकम होगा, क्योंकि हम, जैसा मैंने कहा कि हमारे सामने चैलेंज है इक्वल क्रेडिबिलिटी बनाने का।
जी-20 सम्मेलन और इससे जुड़ी बैठकों के दौरान भारत की रणनीति आखिर क्या रहने वाली है, आपको क्या लगता है?
देखिए, जैसे मैंने आपसे कहा कि बैठक जो अभी सिर्फ दो दिन पहले ही जो फाइनेंस मिनिस्टर्स की और जो सेंट्रल बैंक के हेड्स की मीटिंग हुई थी, उसमें वो वर्डिंग नहीं बन पाई थी। इस पे रशिया और चाइना दोनों ने ही एतराज किया था कि वॉर हम नहीं करेंगे। कहीं ना कहीं मैं इसको ऐसे भी कनेक्ट कर सकती हूँ कि यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में जो अभी लेटेस्ट वोटिंग हुई थी, वहां भी हिंदुस्तान ने वॉर कहने से इनकार किया था। तो मुझे ऐसा लगता है कि कोई बीच का रास्ता जरूर निकाला जाएगा, क्योंकि असल में मेरा ऐसा विश्वास है कि क्योंकि हिंदुस्तान का जो फोकस है वो इस बात पर है कि हम कैसे एक कंस्ट्रक्टिव यू नो स्टेप्स इसमें हम लें जी ट्वेंटी के जरिए। और जी ट्वेंटी का जो काम है वो ये है कि जो इकोनॉमिक इश्यूज हैं और जो दुनिया में तमाम कॉन्फ्लिक्ट्स के वजह से जो हंगर इश्यूज हैं, पॉवर्टी इश्यूज हैं, डिस्ट्रीब्यूशन से लेके इश्यूज हैं, आईएमएफ के प्रॉब्लम्स हैं, फाइनेंशियल मेजर्स हैं, वो हमारा जो मेन काम है। तो हिंदुस्तान की कोशिश ये रहेगी कि डिप्लोमेटिक तरीकों से, डिस्कशन से या तो हम इस बात को बचा के ले जाएं कि हमें सीधे-सीधे इसमें नहीं दिखना पड़े किसी खेमे में बटा हुआ, और दूसरा यह है कि हम कन्विंस करें जी ट्वेंटी देशों को कि जी ट्वेंटी का जो मूल फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव क्या है और उसके तहत हम अपना ज्यादा समय और रिसोर्स ज्यादा हम इस पे जाया ना करें, व्यर्थ ना करें।
जी-20 सम्मेलन और इन बैठकों से भारत को आखिर क्या हासिल होगा?
ध्यान रखने वाली बात है कि जो अभी वेंसडे को मीटिंग होगी, ये अपने आप में कोई फर्स्ट और लास्ट मीटिंग नहीं है। जो सबसे इंपॉर्टेंट मीटिंग है वो डेफिनेटली तब होगी जब हम लीडर्स समिट करेंगे टुवर्ड्स सितंबर 2023। अभी जो मीटिंग्स हो रही हैं वो हमको एक तरह से बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं वहां तक पहुंचने के लिए, तो इनका इंडिविजुअल महत्व जरूर है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये अपने आप में इनका कोई फाइनल महत्व है। ये सारी की सारी मीटिंग्स एक जो समिट, जो लीडर समिट होगी 2023 में सितंबर में, वहां तक पहुंचने का एक तरीके से एक पाथ जो है वो प्रशस्त कर रही हैं। तो मैं इसको इस तरह से देखती हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि भारत की डिप्लोमेटिक कहीं ना कहीं टेस्ट है जी ट्वेंटी बहुत बड़ा, इसी वजह से भारत ने अपना जो स्वर है as a mediator, as a player जो मीडिएशन और नेगोशिएशन में विश्वास करता है, वो और भी ज्यादा प्रखर किया है, अगर आपने ध्यान दिया होगा पिछले कुछ दिनों में, क्योंकि हमारे ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम जी ट्वेंटी की स्टीवर्डशिप को एक कंस्ट्रक्टिव जामा कैसे पहनाएं और ऐसा ना हो कि हमारी जी ट्वेंटी जो है वो उसमें वॉकआउट होते रहे और केवल जो कंसेंसस ना बन पाए। तो हमारी कोशिश यही रहेगी जो हमारी पॉलिटिकल स्टैंडिंग है यूक्रेन वॉर को लेकर, हम उस पर कायम रहें और जी ट्वेंटी के मेन एजेंडा पे हम उसे हावी ना होने दें।
तो जी ट्वेंटी में क्या एजेंडा हो सकता है, उसका विश्लेषण कर रही थी डॉक्टर स्वस्ति राव।
ये बीबीसी हिंदी का न्यूज़ पॉडकास्ट दिन भर पूरा दिन पूरी खबर है। आगे पॉडकास्ट में जानेंगे।
बुलडोजर जो चला है वो ज़फ़र अहमद के घर पे चला है और ये ज़फ़र अहमद अतीक अहमद के उनके साथ पुराने ताल्लुकात हैं और ऐसा बताया जाता है कि अतीक अहमद का जो घर दो ढाई साल पहले ढा दिया गया था तो उसके बाद उनका सारा परिवार ज़फ़र अहमद के घर में रह रहा था।
उमेश पाल हत्याकांड से यूपी की राजनीति गरमाई, चला बुलडोजर, जानेंगे क्या है पूरा मामला। इसके अलावा इंडिया ऑस्ट्रेलिया टेस्ट मैच पर डालेंगे नज़र। मोहन, लेकिन उससे पहले रुख कर लेते हैं यूट्यूब और फेसबुक का लगातार लाइव जर।
फेसबुक की टिप्पणी मेरे पास है और ये मैं पहली टिप्पणी पढ़ रहा हूँ मदन लाल लंबोरिया की। आ, ये कह रहे हैं कि जी ट्वेंटी सम्मेलन में रूस और यूक्रेन युद्ध को लेकर किसी भी प्रकार की चर्चा ना हो, वही भारत के लिए बेहतर होगा। और जगदीश वर्मा लिख रहे हैं कि रूस यूक्रेन युद्ध सिर्फ आपसी बातों से ही रुक सकता है और जिसके लिए अमेरिका और यूरोपीय देश कुछ गंभीर नहीं दिख रहे हैं। कुलदीप सिंह जाखड़ कह रहे हैं कि जी ट्वेंटी समिट में रूस को लेकर कड़ा रुख अपनाया जाएगा। ऐसा लगता है कि सम्मेलन में यूक्रेन युद्ध को जल्द खत्म करने का आग्रह किया जाए।
और मैं अगर यूट्यूब की बात करूँ तो शिव कुमार शर्मा लिखते हैं कि भारत यदि रूस व यूक्रेन मुद्दे को सुलझाने में कामयाब रहता है तो विश्व राजनीति में प्रमुख स्थान पर रहेगा। चुरू से हैं लिखते हैं। डॉक्टर देशबंधु वाजपेयी हैं, वो कहते हैं कि ये मीटिंग हो रही है, हर महीना सोलह दिनों में मीटिंग होगी, नेता अधिकारी सब रहेंगे, महावीर सिंह है, मोहम्मद सलमान है, लगातार कुमार मोहन है, कमेंट्स आ रहे हैं, लगातार comment कर रहे हैं लोग। मैं हमेशा निवेदन करता हूं कि इसे शेयर भी करें। बढ़ते हैं पॉडकास्ट में अगले पड़ाव पर और बात यूपी की।
उत्तर प्रदेश की बात करते हैं। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज शहर में चार दिन पहले एक हत्याकांड हुआ था, उमेश पाल हत्याकांड।
जी,
इस मामले में हर रोज नए तथ्य सामने आ रहे हैं।
और राजनीति भी गर्मा गई है बहुत।
बिल्कुल गरमाई हुई है। प्रयागराज पुलिस ने इस मामले के एक अभियुक्त को मुठभेड़ में मार दिया है। वहीं मंगलवार को कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी, जिसने राजनीतिक दलों से अभियुक्त की कथित नजदीकियों पर सवाल खड़े कर दिए।
हम्म जी, तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो हैं उन्होंने प्रयागराज प्रयागराज की इस घटना के लिए जो है समाजवादी पार्टी की आलोचना की है, करते रहे हैं। आज भी उन्होंने जो है विधानसभा में बोला है, वो कह उन्होंने पहले कहा था कि वो राज्य में माफिया को मिट्टी में मिला देंगे।
पूरी घटना का जो साजिश करता है उसकी फोटो वायरल हो रही थी। लोग कहें कि साहब सोशल मीडिया का जमाना है, लोग कुछ कर लेंगे। अरे हाथ मिला रहे हैं, पीछे आपकी पार्टी का सिंबल लगा हुआ है और तब भी आप उससे मुंह मोड़ने का प्रयास कर रहे हैं।
तो दरअसल उमेश पाल हत्या मामले में बहुत सारे किरदार हैं, उसमें अतीक अहमद हैं और बहुत सारे उलझी हुई कहानी लग रही है।
हम्म जी।
तो ये पूरा मामला क्या है, तो इसी को मैंने समझा बीबीसी संवाददाता अनंत झणाने से।
24 फरवरी को उमेश पाल जो हैं वो एक वकील हैं, वो लौट रहे थे और उनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई।
प्रयागराज में।
जी, और उनके साथ एक गनर था, उनको सिक्योरिटी अलॉटेड थी, उसकी भी हत्या हुई। उसकी जो मौत है इलाज के दौरान हुई। और इस पूरे मामले के अंदर पुलिस ने जो है एक एफआईआर दर्ज की और उसके अंदर उन्होंने अतीक अहमद, उनकी वाइफ और उनके परिवार वालों को नामजद करके एफआईआर दर्ज की और उन पर हत्या का मुकदमा दर्ज किया है।
अतीक अहमद का नाम एफआईआर में आ गया। उमेश पाल का राजू पाल हत्या से क्या लेना देना है?
उमेश पाल राजू पाल हत्याकांड के गवाह थे। राजू पाल पूर्व विधायक हुआ करते थे, उनकी हत्या कर दी गई थी और उसके बाद ये उस मामले में गवाह बने, लेकिन बाद में ये मुकर गए।
2005।
जी, और उसमें इनको फिर मतलब उन्होंने वो गवाह थे, बाद में पलट गए। फिर उस मामले के अंदर वो जो जांच है सीबीआई को सौंपी गई। सीबीआई ने उनको गवाह इस मामले के अंदर नहीं बनाया, लेकिन उमेश पाल जो हैं उन्होंने अतीक अहमद के खिलाफ एक किडनैपिंग का मुकदमा दर्ज किया जिसमें उन्होंने अतीक अहमद को आरोपी बनाया था।
तो ये सारे मामले जो हैं वो अतीक अहमद से जुड़ते हैं।
जी बिल्कुल। और अतीक अहमद जो हैं, जब वो फूलपुर के सांसद बने तो उनकी विधानसभा सीट खाली हुई, उस पर उनके एक रिश्तेदार चुनाव लड़े जो राजू पाल से चुनाव हारे। तो ये उनके बीच में, राजू पाल और अतीक अहमद के बीच में राजनीतिक रंजिश की एक जड़ बनी।
अब ये राजनीतिक रंजिश की जो जड़ बनी, अब ये किस तरह से पॉलिटिकल पार्टीज में इस समय दिखाई दे रही है?
पूरी तौर से मतलब ये जो सपा और भाजपा की इसमें राजनीतिक जो है वो मतलब वो आमने सामने है। इसमें आप खुद देख रहे हैं, मुख्यमंत्री ने विधानसभा में भाषण दिया है कि जिस अतीक अहमद जिसका नाम आ रहा है इस मामले के अंदर, उसको सपा ने पोषित किया है, वो माफिया है। तो इस तरीके की राजनीतिक बयानबाजी हो रही है। अखिलेश यादव की भी एक फ़ोटो वायरल हुई जिसमें इसमें जो मामले में आरोपी हैं सदाकत खान, उनकी एक तस्वीर दिख रही है, उसको प्रमाणित नहीं किया गया, लेकिन ये सोशल मीडिया पे बहुत वायरल हो रही है। सपा का जो मीडिया सेल है उसने एक सदाकत खान के किसी भाजपा के विधायक के पति के साथ तस्वीर वायरल की है। तो ये राजनीतिक बयानबाजी का एक जरिया बन गया है और ये मामला बहुत गर्म है उत्तर प्रदेश के अंदर भी, जब तक पुलिस इस पूरे केस को क्रैक नहीं करती है।
अनंत, ये पूरा मामला थोड़ा सा उलझा हुआ दिख रहा है।
जी।
अब ये सदाकत खान जिनकी चर्चा हो रही है, ये वही है जिनको कि शूट आउट किया गया?
जी, ये वो नहीं है, वो एक और शख्स थे जिन जिनको बताते हैं कि जिस गाड़ी में ये लोग आए, हमलावर आए, उसके ड्राइवर हैं जिनका शूट आउट हुआ, उसके बाद उनकी मौत हो गई। लेकिन सदाकत खान जो हैं वो वहाँ पे मुस्लिम बोर्डिंग हॉस्टल है यहाँ पे प्रयागराज के अंदर, वहाँ पे कमरा नंबर 36 में रहते हैं। तो पुलिस का आरोप ये है कि सदाकत खान इसके की कंस्पिरेटर हैं, एक मास्टरमाइंड है, जिनके हॉस्टल के कमरे में इस पूरी घटना को अंजाम देने की साजिश रची गई।
उत्तर प्रदेश सरकार ने आज बुलडोजर एक बार फिर से चलाया।
जी, वो बुलडोज़र जो चला है वो ज़फ़र अहमद के घर पे चला है और ये ज़फ़र अहमद अतीक अहमद के उनके साथ पुराने ताल्लुकात हैं और ऐसा बताया जाता है कि अतीक अहमद का जो घर दो ढाई साल पहले ढा दिया गया था तो उसके बाद उनका सारा परिवार ज़फ़र अहमद के घर में रह रहा था और उसका पूरा घर नहीं गिराया गया है, उसका जो एनक्रोच्ड एरिया है, जो इलीगल एरिया है, उस पोर्शन को गिराया गया है।
तो उमेश पाल हत्याकांड क्या है और इससे जो सूत्र जुड़े हुए हैं तमाम उन पहेलियों को समझा रहे थे अनंत अनंत।
हम्म। अनंत जड़ाना है। अब रुख करते हैं यूपी से कर्नाटक की ओर। मोहन, और क्योंकि इस साल इस राज्य में विधानसभा होना, विधानसभा चुनाव होना है और कर्नाटक में मुस्लिम नेताओं की अपनी पार्टियों से मांग क्या है और उनकी किस तरीके की सीटों की मांग है, उनका दावा क्या है सियासत पर और वो समाज में अपने प्रतिनिधित्व को लेकर क्या कुछ कह रहे हैं, ये सब बहुत अहम सवाल है और मुस्लिम समुदाय हमेशा हमेशा से कहता रहा है कि वो हाशिए पर है।
यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह कि राज्य में लगभग 20 से 23 विधानसभा क्षेत्रों में मुस्लिम, महत्वपूर्ण मुस्लिम वोट है, जबकि मुस्लिम मुस्लिम समुदाय की आबादी तेरह प्रतिशत राज्य भर में मौजूद है।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
इसलिए कांग्रेस के मुस्लिम नेता विधानसभा की कुल 224 सीटों में से केवल 21 से 23 सीटों में मुस्लिम उम्मीदवार खड़ा करने की मांग कर रहे हैं।
हम्म।
तो ये क्या है और वहाँ पर क्यों लोगों को ये मुद्दे गर्म हैं, ये जानने की कोशिश की है बीबीसी संवाददाता जुबैर अहमद ने।
फिर अज़ान का मसला शुरू हुआ, क्योंकि हर दिन हमें क्या है तो एक न तो एक डर में रहना ज़रूरी है।
जबीन खानम एक मानवाधिकार प्रचारक हैं। वो इन बीड़ी मजदूरों के अधिकारों के लिए लड़ती हैं। ये सभी मजदूर गरीब मुस्लिम समुदाय से हैं। उनका मानना है कि पिछले साल मुस्लिम समुदाय को अलग थलग करने के लिए विवाद पैदा किए गए थे।
इंडिया में टोटल हमें मुस्लिम कम्युनिटी फिफ्टीन परसेंट है। उस हिसाब से क्या है, ना तो असेंबली में मुस्लिम के हम आवाज़ है, ना तो पार्लियामेंट में है। इनको क्या है तो एक तरफ से राजकीय से जो पॉलिटिकल पॉलिटिक्स से क्या है इनको दूर कर रहे हैं सर। एक तरफ से क्या है इनके मसले मसाइल को वो आवाज़ ना उठाएं।
पिछले साल कर्नाटक में हिजाब को लेकर एक बड़ा विवाद खड़ा हुआ था। मुस्लिम नेताओं का दावा है कि समुदाय सामाजिक और राजनीतिक तौर पर हाशिए पर जा रहा है।
आज हिंदुस्तान में जो माहौल बनाया गया है समाज में, जिस तरीके से माइनॉरिटी मेजॉरिटी का जो एक खेल खेला जा रहा है और इसमें माइनॉरिटी को अलग करके मेजॉरिटी को जोड़ने की एक सियासत चल रही है। जैसा जैसा ये पोलराइजेशन कम्युनल पॉलिटिक्स बढ़ती है तो माइनॉरिटीज़ के लिए बहुत बड़े चैलेंजेस हो जाते हैं।
इसीलिए कांग्रेस पार्टी के मुस्लिम नेता आगामी विधानसभा चुनाव में बेहतर प्रतिनिधित्व की मांग कर रहे हैं। मौजूदा विधानसभा में सभी सात निर्वाचित मुस्लिम विधायक कांग्रेस पार्टी से हैं। ऐतिहासिक रूप से मुसलमानों का विधानसभा में बेहतर प्रतिनिधित्व रहा है, उच्चतम सत्रह था।
हमारा जो रिप्रेजेंटेशन था 1978 में 17 नुमाइंदे इलेक्ट हुए थे। अब उसके बाद 70 लगातार घटती आ रही है, बारह भी हुए, ग्यारह भी हुए, नौ भी हुए, तो अब जो सात को आ गए हैं, तो ये घटता जा रहा है। इसका ये भी इसके बीजेपी का पोलराइजेशन भी एक वन ऑफ द रीजन.
राष्ट्रीय हिंदू सेना के नेता प्रमोद मुतालिक ने पिछले साल राज्य में हिजाब विवाद के बाद मुसलमानों के आर्थिक बहिष्कार का आह्वान किया था। उनका दावा है कि मुसलमानों के राजनीतिक हाशिए पर जाने की जिम्मेदार कांग्रेस की तुष्टिकरण की पॉलिसी है।
एमपी चुनाव हो या एमएलए चुनाव हो, उसमें दिख रहा है, डिफरेंस देख रहे हैं हम कि पहले ज़्यादा थे, अभी कम हो रहे हैं। कांग्रेस पार्टी प्रारंभ से अपीजमेंट करते आ, आने के बाद ये बहुत अपीजमेंट हो गया, ज़्यादा अपीजमेंट हो गया। इससे क्या हुआ, हिंदू समाज एकत्रीकरण आने आने लगे।
लेकिन मुस्लिम समुदाय के नेता ध्रुवीकरण, परिसीमन और मनी पावर को समुदाय के बढ़ते राजनीतिक हाशिए पर जाने का मुख्य कारण बताते हैं।
ये हमें सोचना है कि इस मुल्क में जिस तरीके की सियासत हो रही है, जिस तरीके का समाज बनाने की कोशिश की जा रही है, इसमें कैसे एक आम आदमी किसी भी मज़हब का क्यों ना हो और ख़ास तौर से माइनॉरिटी का क्यों ना हो, वो खुलकर आकर राजनीति में हिस्सा कैसे ले सकता है।
अन्य पार्टियों में क्या स्थिति है? पूर्व प्रधानमंत्री देवेगौड़ा की जनता दल सेक्युलर मुस्लिम उम्मीदवारों को अच्छी संख्या में सीटें देने की योजना बना रही है।
We definitely we have given, will be giving the, we're choosing the candidate from the minority community, especially from the Muslim com- Muslim community, who have a, who have a long standing in the constituency and who are also well with other communities also. Rather than saying that when we are secular and we are only the protector of the Muslim community.
लेकिन प्रमोद मुतल्लिक कहते हैं कि मुसलमानों को काबू में रखना जरूरी है। आमतौर से बीजेपी मुस्लिम उम्मीदवारों को मैदान में नहीं उतारती है। पार्टी के कई नेताओं से हमने इस संबंध में उनकी राय लेने के लिए उनसे संपर्क किया, लेकिन कोई बात करने को तैयार नहीं हुआ। वैसे पार्टी हमेशा से ये कहती आई है कि वो उम्मीदवार की क्षमता देखकर टिकट देती है, ना कि उसके धर्म या जाति को देखकर।
जुबैर अहमद की इस रिपोर्ट के बाद अब वक्त है खेल की खबरों का।
और खेल की खबरों की अगर बात करें तो आज से तीसरा टेस्ट मैच शुरू हो गया है मोहन, इंदौर में इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच।
ताश के पत्तों की तरह विकेट गिर रहे थे आज।
बिल्कुल, हमेशा से अब तक जो पिछले दो मैच हुए जिसमें भारत ने जीत दर्ज की, उस दौरान भारतीय टीम की आलोचना इस बात के लिए भी की जाती रही। बहरहाल भारतीय टीम की आलोचना नहीं होनी चाहिए, वो पिच की आलोचना होती रही कि पिच ऐसी है, पिच वैसी है, ऑस्ट्रेलिया मीडिया ये कहता रहा। लेकिन आज पिच को ही लेके भारतीय टीम जो है वो ढह गई 109 रनों पर। भारतीय टीम की ओर से सबसे ज़्यादा रन विराट कोहली ने बनाए 22 रन। और अगर हम बा, बात करें गेंदबाजी की तो ऑस्ट्रेलिया की ओर से मैथ्यू कुनरमन ने पाँच विकेट और नेथन लॉयन ने तीन विकेट लिए। और ऑस्ट्रेलिया इस वक्त एक सौ छप्पन रन बनाकर चार विकेट के नुकसान पर खेल रही है। भारत से आगे सैंतालीस रनों की लीड ले चुकी है। और चार विकेट जो लिए हैं वो किसने लिए मालूम है?
किसने?
जो हमेशा से लेते आए रविंद्र जडेजा।
हाँ तुरुप का पत्ता है।
हर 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 मैच में हर मैच में हर मैच में जो है वो शानदार शानदार गेंदबाजी का मुजाहरा कर रहे हैं। अब देखना ये होगा कि भारतीय टीम को कितने रनों की लीड मिलती है और भारतीय टीम उसको किस तरीके से निपटा पाती है, ये एक बड़ी चुनौती होगी। और एक दूसरी खबर जो आज ही आई है भारतीय टीम के लिए बहुत अहम है, और वो ये है कि आईसीसी की टेस्ट रैंकिंग में आर अश्विन नंबर वन गेंदबाज बन गए हैं, स्पिनर हैं।
वैसे हम्म, वैसे हर महीने जो एक सीरीज़ जो लिस्ट आती है उसमें चेहरे बदलते रहते हैं लेकिन ये स्थानीय स्थायी चेहरा है।
अश्विन जो है टॉप पाँच में बने ही रहते हैं और अब वो नंबर वन हो गए हैं। टेस्ट मैचों में चार विकेट ले चुके हैं और इंदौर टेस्ट को मिलाकर अश्विन इक्यानवे टेस्ट मैच खेल चुके हैं जो चल रहा है।
तो आज दिन भर पूरा दिन पूरी खबर के इस अंक में यानी कि आज के इस पॉडकास्ट में बस इतना ही। इस पॉडकास्ट के दौरान स्टूडियो की कमान संभाल रहे थे रविशंकर कुमार मुझे यानी कि मोहनलाल शर्मा और
मोहम्मद शाहिद को दें इजाजत।
ले, लेकिन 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 इस वादे के साथ कि बीबीसी हिंदी डॉट कॉम का पन्ना आपके साथ है।
नमस्कार। जी बिल्कुल आपके साथ है और सोमवार से शुक्रवार पॉडकास्ट भी आपके साथ है जो लाइव होता है शाम साढ़े सात बजे से। दें इजाजत।
नमस्कार।
नमस्कार।